Ghost stories in Hindi में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, अगर आप लोग इस चैनल पर नए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। जाकर हमारी दूसरी कहानियाँ ज़रूर देखें और सुनें। आप लोगों को बहुत मज़ा आएगा। साथ ही साथ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारा इंस्टाग्राम का लिंक है और ईमेल आईडी का लिंक है। अगर आप में से कोई हमें अपनी कहानियाँ भेजना चाहता है तो उस लिंक पर क्लिक करके हमें अपनी कहानियाँ भेज सकता है। चलिए बढ़ते हैं हमारी कहानियों की ओर। दोस्तों, हमारी आज की ये जो पहली कहानी है, ये विवान की है। तो चलिए इनकी कहानी शुरू करते हैं। विवान, जो कि एक रेलवे लाइन में काम करता था, लगभग 11 बजे उसके काम से उसे छुट्टी मिल जाती थी। अपना काम ख़त्म करके विवान रात के 11 बजे घर आया करता था। रोज़ की तरह आज भी विवान अपना काम ख़त्म करके घर जा ही रहा था। तभी एक सुनसान जगह पर विवान की बाइक ख़राब हो गई। विवान ने बाइक को वहीं छोड़ दिया और अपने घर को चला गया। अगले दिन उसने सोचा कि अब मैकेनिक को लेके जाता हूँ और मैकेनिक को लेके वहीं पर चला गया जहाँ पर उसकी बाइक ख़राब हुई थी। बाइक ठीक करने के बाद विवान अपने काम पर चला गया। जब विवान काम पे जा रहा था तो उसे एक लड़की दिखाई दी जो लिफ्ट मांग रही थी। विवान ने बाइक रुकाई और पूछा, बोलिए क्या हुआ? तो उस लड़की ने कहा, उसे पास ही के रेलवे स्टेशन जाना है। विवान ने बोला, चलिए मैं आपको वहाँ छोड़ देता हूँ, मुझे भी उसी स्टेशन जाना है। फिर दोनों स्टेशन की तरफ चल दिए। विवान ने उस लड़की से पूछा कि आप कहाँ रहती हो? तो उस लड़की ने कोई जवाब नहीं दिया। विवान ने दोबारा उस लड़की से पूछा, मगर इस बार भी उस लड़की ने कोई जवाब नहीं दिया। जब विवान ने देखा कि वो कोई जवाब नहीं दे रही तो वो एकदम से खुद से ही चुप बैठ गया। फिर कुछ देर बाद वो दोनों स्टेशन पहुंच गए। विवान ने फिर से उस लड़की से पूछा कि आप कहाँ रहती हो? तो उस लड़की ने कहा कि वो यहीं स्टेशन पर रहती है। ऐसा कह के वो लड़की वहाँ से चले गई। विवान ने मन में सोचा कि यहाँ स्टेशन पर तो रुकने की कोई भी जगह नहीं है, फिर ये लड़की यहाँ कहाँ रहती होगी? और विवान ने तो उस लड़की को पहले कभी देखा भी नहीं था। विवान ये सब सोचकर अपने काम पर चला गया। फिर रात में जब विवान घर को जा रहा था तो वो लड़की विवान को उसकी बाइक के पास खड़ी हुई दिखाई दी।
विवान उस लड़की के पास गया और बोला, तुम यहाँ इस समय? तो उस लड़की ने बोला कि वो यहाँ स्टेशन पे नहीं है और इसी स्टेशन पर काम करती है। हालाँकि ये सारी बात सुनकर उसे काफ़ी अजीब लगने लगा, लेकिन विवान ने पूछा कि तुम यहाँ स्टेशन पर कहाँ रहती हो और तुम्हारा नाम क्या है और तुम कहाँ से आई हो? तो उस लड़की ने बोला, उसका नाम शांति है और उसका इस दुनिया में कोई नहीं और वो स्टेशन पर ही काम करके अपना गुजारा करती है। फिर विवान ने कहा, इतनी रात में स्टेशन पर रहना ठीक नहीं, तुम मेरे साथ मेरे घर चलो। लेकिन शांति ने मना कर दिया और कहा, तुम मुझे वहीं वापस छोड़ दो जहाँ से सुबह में तुमने मुझे लाया था, वहाँ पे मुझे कुछ काम है। विवान ने बोला, ठीक है, चलो, मैं तुम्हें वहीं छोड़ देता हूँ। कुछ देर बाद एक अजीब सी मनहूसियत उसे महसूस होने लगी और विवान को अजीब सी घबराहट भी होने लगी। विवान ने बाइक रुका दी तो शांति ने कहा कि क्या हुआ, तुमने बाइक क्यों रोक दी? विवान ने बोला, नहीं, कुछ खास नहीं, बस थोड़ी घबराहट सी हो रही थी। शांति ने बोला, मुझे बस यहीं जाना है। जिस पर विवान ने बोला, लेकिन तुम तो कहीं और जाने की बात कर रही थी और तुम्हें तो शायद मैंने सुबह में दूसरी जगह से लिया था, वो तो ये जगह नहीं है। तो शांति ने कहा, नहीं, सुबह में यही जगह से तुमने मुझे लिए थे। और उसके बाद वो कहने लगी कि तुम यहाँ से चले जाओ, तुम्हारी तबीयत भी काफ़ी ज़्यादा ख़राब लग रही है। विवान उसे बाय बोलकर वहाँ से निकल पड़ा। कुछ दूरी पर जाने के बाद विवान ने पीछे मुड़कर शांति को देखा तो विवान हैरान हो गया। विवान ने देखा शांति वहाँ कहीं नहीं थी। वो ये सोचने लगा कि अभी तो मैंने उस लड़की को यहीं छोड़ा था और अचानक से वो कहाँ गायब हो गई। फिर विवान अपने घर आ गया और घर आते ही विवान को एक अननोन नंबर से कॉल आया। विवान ने जब फ़ोन उठाया तो फ़ोन पे से एक लड़की ने कहा, हेलो विवान, मैं शांति बोल रही हूँ। विवान ने हकलाते हुए बोला कि अरे शांति, तुम, तुम्हारे पास मेरा नंबर कैसे आया, किसने दिया? तो शांति ने कहा, मुझे मालूम है कि तुम उसी रेलवे स्टेशन पे काम करते हो और मैंने वहीं से तुम्हारा नंबर लिया। फिर दोनों ने काफ़ी देर तक बात की और रात के तकरीबन दो बजे तक शांति का फ़ोन डिस्कनेक्ट हो गया। इसके बाद विवान ने बहुत बार शांति को फ़ोन किया, मगर शांति का फ़ोन बंद आ रहा था। फिर उसके बाद विवान सो गया। सुबह जब विवान की आँख खुली तो उसने फ़ौरन अपना मोबाइल चेक किया कि शांति का कोई फ़ोन तो नहीं आया।
लेकिन विवान ने ये देखा कि उसे कोई फ़ोन नहीं था। वो वापस उसी नंबर पर दोबारा फ़ोन लगाया तो इस बार भी शांति का नंबर बंद ही आ रहा था। फिर दोपहर तक विवान ने बहुत फ़ोन किया और मैसेजेस किए, मगर शांति का फ़ोन कंटिन्यूसली बंद ही आ रहा था। उसके बाद विवान अपने काम पर चला गया और काम पर भी उसका कुछ खास मन नहीं लग रहा था। तो विवान काम पे से जल्दी घर के लिए निकल गया और उसी जगह पर आकर इंतज़ार करने लगा शांति का। मानो उसे ऐसा लग रहा था कि अब कहीं से शांति मेरे पास आ जाएगी और शांति से एक तरह से उसे प्यार भी हो गया था। विवान काफ़ी समय तक शांति का उसी जगह पर इंतज़ार करने लगा। फिर एकदम से विवान को याद आया कि शांति स्टेशन पर ही तो काम करती है, तो चलो वहीं जाकर उसके बारे में पूछते हैं। विवान दोबारा से अपनी बाइक घुमाया और स्टेशन चला गया। वहाँ के स्टेशन के कर्मचारियों से जब उसने पूछा तो वहाँ के लोगों को इसके बारे में पता ही नहीं था। वो लोग बस यही कह रहे थे कि यहाँ कोई शांति नाम की लड़की काम नहीं करती है। विवान को कुछ समझ नहीं आ रहा था। वो फिर से अपने घर आ गया। तभी विवान को दोबारा उसी नंबर से फ़ोन आया और विवान ने जब फ़ोन उठाया तो कहा कि शांति, तुम कहाँ थी और तुम्हारा फ़ोन क्यों नहीं कल रात से लग रहा था? तुम्हारे फ़ोन को मैं कंटिन्यूस ट्राई कर रहा था लेकिन फ़ोन बंद था। तभी फ़ोन पे से किसी ने कहा, मैं वापस आ गई हूँ और अब किसी को नहीं छोड़ूंगी। ऐसा कहते ही फ़ोन कट गया और विवान के फ़ोन पे शांति की मरी हुई फ़ोटो आई। वो देख के विवान काफ़ी ज़्यादा डर गया और अगले दिन विवान ने उस रेलवे स्टेशन से काम ही छोड़ दिया और उसके बाद उसने अपना फ़ोन नंबर भी चेंज करके उस जगह को छोड़कर दूसरी जगह रहने चला गया। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की पहली कहानी। बढ़ते हैं हमारी अगली कहानी की ओर। दोस्तों, हमारी अगली कहानी सादिक ने भेजी है। इन्होंने पहले भी हमारे चैनल के साथ कहानी शेयर कर रखी थी। चलिए इनकी कहानी शुरू करते हैं। मेरा नाम सादिक है, मैं राजस्थान में रहता हूँ। मैंने पहले भी आपके चैनल पर बहुत सी डरावनी घटनाएं भेजी है, लेकिन अब जो घटना मैं बताने जा रहा हूँ वो सभी मेरी कॉलोनी में ही घटी थी। मैंने पहले एक घटना चैनल पर भेजी थी, ये घटना उसी का दूसरा भाग है, ऐसा समझो। अब मैं घटना पर आता हूँ। आज से 500 साल पहले जब किले का निर्माण किया जा रहा था, उस समय वहीं पर काम कर रहे एक गरीब मजदूर को उसकी पत्नी के आंखों के सामने ही किले की जो दीवार बन रही थी उसी के नींव में जिंदा ही दफन कर दिया गया था। किसी ने भी उस औरत के पति को बचाने की कोशिश नहीं की।
फिर उस औरत ने फांसी लगाकर अपनी जान दे दी। उसके कुछ ही दिनों के बाद उस औरत की आत्मा लोगों को दिखाई देने लगी। मेरी कॉलोनी के बुज़ुर्ग लोगों का कहना है कि फिर उस आत्मा ने उन लोगों के पूरे वंश को ख़त्म कर दिया, जिन्होंने उसके पति की जान ली थी। उस घटना को बीते आज 500 साल हो चुके हैं, लेकिन आज भी उसकी आत्मा को शांति नहीं मिली। वो आत्मा आज भी दिखाई देती है। मेरी कॉलोनी के लोगों का कहना है कि उसकी अतृप्त आत्मा आज भी अपने पति की तलाश में भटकती रहती है। लोगों का मानना है, दीवार के जिस हिस्से में उसके पति को ज़िंदा ही दफन कर दिया गया था, वो हिस्सा मेरी कॉलोनी में ही है। मेरे घर से कुछ 80 मीटर की दूरी पर होगा। मैंने उस आत्मा को वैसे तो आज तक नहीं देखा है, लेकिन मेरी कॉलोनी में रहने वाले बहुत सारे लोगों ने उस औरत की आत्मा का सामना भी किया है। कुछ तो इतना डर गए थे कि वो लोग इस कॉलोनी को छोड़कर ही चले गए। अब मैं आपको उन लोगों के साथ हुई कुछ घटनाएँ बताने जा रहा हूँ, जो कि एकदम सच है। ये बात उस समय की है जब मेरी उम्र कुछ तेरह साल की थी। साल 2003 चल रहा था। मेरे पड़ोस में एक परिवार किराए के मकान में रहता था। उस परिवार में चार लोग थे, पति, पत्नी और उनके दो बच्चे। एक दिन अचानक ही वो परिवार घर छोड़कर चला गया। शायद 20 दिन बाद ही उन्होंने मकान खाली कर दिया था। वैसे तो उन्होंने दो महीने का किराया एडवांस में दिया था। जब उस परिवार ने वो मकान छोड़ा, उस कॉलोनी के लोगों में ये चर्चा आम हो गई कि उस किराएदार की पत्नी ने उस औरत की आत्मा को देखा है। उसी शाम को मेरी मम्मी ने मुझे बताया कि पड़ोस में रहने वाले अंकल अपने दोनों बच्चों को लेकर किसी शादी में गए हुए थे और घर पर आंटी अकेली थी। रात के दो बजे के आसपास उनके दरवाजे पर दस्तक हुई। जब उन्होंने दरवाज़ा खोलकर देखा तो बाहर कोई नहीं था। उसके कुछ ही देर बाद फिर दस्तक हुई। उन्होंने दोबारा दरवाज़ा खोलकर देखा, लेकिन अब भी बाहर कोई नहीं था। अब उनको शक हुआ। उन्हें लगा कि कोई मजाक कर रहा है, इसीलिए वो आंटी दरवाज़ा बंद करके खिड़की के पास छुप कर बैठ गई। उन्होंने हाथ में लकड़ी का बहुत बड़ा डंडा लिया हुआ था। वैसे तो आंटी जी बहुत ही हिम्मत वाली औरत थी, वो किसी से भी डरती नहीं थी, लेकिन उनके साथ एक अजीब घटना हुई। जब वो खिड़की के पीछे छुप कर बैठी हुई थी तब फिर से दरवाजे पर दस्तक हुई। कोई बहुत तेज़ आवाज़ में दरवाजे को हिला रहा था। फिर उन्होंने खिड़की से देखा कि बाहर तो कोई भी नहीं है। वो आंटी जी दूसरी खिड़की पर गई और वहाँ से भी देखा।
उधर से भी कोई नज़र नहीं आ रहा था, लेकिन दरवाज़ा अपने आप बहुत तेज़ी से आगे पीछे हिल रहा था। ये देखकर आंटी थोड़ा सा घबरा गई थी। फिर उन्होंने खिड़की से बाहर एक पेड़ की तरफ नज़र डाली। उन्होंने देखा कि उस पेड़ के नीचे एक औरत खड़ी है जिसने लाल रंग के कपड़े पहन रखे थे। फिर आंटी जी ने देखा कि वो लाल रंग के कपड़े वाली औरत अपने हाथों से इशारे करके आंटी को अपने पास बुला रही थी। ये देखकर आंटी जी थोड़ा सा अब डरने लगी थी, लेकिन उन्होंने बाहर देखना जारी रखा। उसके कुछ ही देर बाद में वो औरत एक सेकंड से भी कम समय में उस खिड़की के सामने आकर खड़ी हो गई जहाँ पर आंटी जी खड़े थे। ये देखकर आंटी जी अब बहुत ज़्यादा डर गई थी और वहीं पर वो बेहोश हो गई। जब उनकी आँख खुली तब सुबह हो चुकी थी और उसी सुबह को आंटी जी ने उस कॉलोनी को छोड़ने का फैसला कर लिया था। ये घटना आग की तरह पूरी कॉलोनी में फैल गई, जिसने कई दिनों तक सबको दहशत में रखा था। अब मैं आपको अगली घटना बताने जा रहा हूँ। ये घटना भी उसी साल की है। जिस औरत के साथ ये घटना हुई थी वो औरत दूसरे मोहल्ले में रहती थी। एक दिन वो औरत हमारी कॉलोनी में किसी के घर में आई हुई थी। तब उस औरत ने अपनी आप बीती सुनाई। उस औरत ने बताया कि वो एक कारखाने में मजदूरी का काम करती थी। उसके मोहल्ले की चार औरतें भी उसी कारखाने में मजदूरी का काम करती थी। उस रात को उनमें से दो औरतें ही काम पर गई थी। रात को एक बजे कुछ उनकी शिफ्ट ख़त्म हुई और वो दोनों घर जाने लगे। फिर एक औरत ने कहा कि आज शॉर्टकट लेते हुए चलते हैं, समय पर जल्दी घर पहुंच जाएंगे। इस पर दूसरी औरत ने भी हाँ कर दी। और वो दोनों औरतें सड़क को छोड़कर मेरी कॉलोनी में आ गई और अपने घर की तरफ आगे बढ़ने लगी। रास्ते में चलते हुए उन्होंने महसूस किया कि उनके साथ कोई एक और औरत भी चल रही थी, क्योंकि उन्हें बहुत बड़े पायल की आवाज़ सुनाई दे रही थी। यानी कि आवाज़ इतनी ज़ोरदार थी जिसे सुनने के बाद साफ समझ में आ गया कि कोई एक और औरत भी उनके साथ ही चल रही है। वो पायल की आवाज़ भी उन दोनों के साथ साथ ही आगे बढ़ते जा रही थी। दोनों को पता चल गया कि ये वही औरत की आत्मा है और वो अब उनके पीछे लग चुकी है। अब दोनों को मानो डर लगने लगा। उन्होंने अपनी रफ्तार चलने की बढ़ा दी, लेकिन वो पायल की आवाज़ भी उसी गति से उनके साथ चलने लगी।
डर के कारण एक औरत ने हनुमान चालीसा पढ़ना शुरू कर दिया, जिस वजह से उस अनजान पायल की आवाज़ ने उनका पीछा करना बंद कर दिया। कुछ दूर जाने के बाद उन्होंने देखा कि रास्ते में एक जगह जहाँ पर बहुत ज़्यादा अंधेरा है, वहीं पर दूर एक औरत खड़ी है, जिसने लाल रंग के कपड़े पहन रखे थे। वो औरत कोई और नहीं, बल्कि ये उसी औरत की आत्मा थी, जो उनका पीछा कर रही थी। लोग तो अब उसे चुड़ैल भी कहकर बुलाते हैं। वो चुड़ैल उन दोनों को ही देख रही थी। उसके बाद उस औरत ने बहुत तेज़ आवाज़ में हनुमान चालीसा दोबारा पढ़ना शुरू कर दिया, जिस वजह से वो चुड़ैल पीछे की तरफ़ उल्टे कदम चलने लगी। फिर अचानक वो औरत धुआँ बनकर एकदम से आँखों के सामने से गायब हो गई। उसके बाद क्या था? दोनों औरतों ने बहुत तेज़ दौड़ लगाई। वे दोनों तब तक नहीं रुकी जब तक अपने घर नहीं पहुँच गई। अब दोस्तों, अगली घटना जो मैं बताने जा रहा हूँ, वो 2005 में घटी थी। मेरे घर की बाई और तीसरी गली में एक अंकल रहते हैं। उनके घर के पास में ही एक बाड़ा है, जिसमें 15 से 20 भेड़ बकरियाँ बंदी रहती थी। वो बाड़ा उनका नहीं था, किसी और का था। उन्होंने बताया कि रोज़ रात को एक बजे के बाद वो भेड़ बकरियाँ चीखने लगती है और लगातार चिल्लाते ही रहती है। फिर जब उनका मालिक उस बाड़े में आता है, तब वो अपने आप शांत हो जाती है। इस पर अंकल ने जानवरों के मालिक से पूछा तो उसने बताया कि मुझे भी नहीं पता ये जानवर रात को क्यों चिल्लाते हैं। फिर अंकल ने कहा कि आज रात को मैं जाग कर देखूँगा कि क्या बात है। उसके बाद अंकल रात को अपनी छत पर जागते रहे और उस बाड़े पर नज़र रखी हुई थी, लेकिन उस रात को ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। अगली रात को भी कुछ नहीं हुआ, सारे जानवर शांत बैठे रहे। तीसरी रात को भी जानवर नहीं चिल्लाए। अब अंकल ने सोचा कि कुछ नहीं है, मैं इन जानवरों के पीछे अपनी नींद खराब कर रहा हूँ, इसीलिए वो चौथी रात को अपने घर में ही सो गए। फिर उस चौथी रात को कुछ ऐसा हुआ जिसे अंकल कभी भूल नहीं सके। जब रात को अंकल सो रहे थे तब उनकी पत्नी ने उन्हें नींद से जगाया। जगाने के बाद अंकल ने देखा कि उनकी पत्नी बहुत ही डरी हुई थी और उनकी दोनों बेटियाँ भी डर के मारे कांप रही थी। उनकी छोटी बेटी तो डर की वजह से रोने लगी थी। अंकल ने पूछा कि क्या हुआ, तुम सब इतने डरे हुए क्यों हो? अपने माथे का पसीना साफ करते हुए उनकी पत्नी ने बताया कि एक औरत जिसने लाल रंग के कपड़े पहन रखे हैं, वो बाड़े में इधर से उधर घूम रही है और जानवरों को डरा रही है और उस औरत के बाल बहुत लंबे हैं जो ज़मीन तक आ रहे हैं। उसके हाथों के नाखून भी बहुत लंबे हैं और तो और उसके दोनों पैर भी उल्टे हैं। फिर अंकल ने कहा कि तुमने उसे कहाँ से देखा?
फिर आंटी ने कहा कि उनकी बड़ी वाली बेटी ने उस चुड़ैल को देखा है। टॉयलेट के अंदर जो छोटी सी जाली लगी हुई है, उसी के अंदर से देखा। ये सुनकर अब अंकल को भी डर लगने लगा था। कंफर्म करने के लिए अंकल टॉयलेट के अंदर गए और उसी जाली से बाहर की ओर देखा तो उनके भी पसीने छूट गए। बाड़े के अंदर वही चुड़ैल खड़ी थी। अब उन्हें पता चला कि उनकी पत्नी और बेटियाँ इतना क्यों डरी हुई थी। और अब डरते डरते अंकल वापस अंदर आए और अपनी पत्नी और दोनों बेटियों को लेकर मंदिर वाले कमरे में बैठ गए। फिर पूरी रात डरते डरते उसी कमरे में काट दी। दोस्तों, अब मैं आप लोगों को अगली घटना बताता हूँ। अगली घटना कुछ अलग है। ये बात कुछ 2011 के आसपास की है। बात है मेरी ही कॉलोनी में रहने वाले एक अंकल की। उन्होंने एक बार बताया था कि उनका एक रिश्तेदार है जो आधी रात को मेरी कॉलोनी से बाइक लेकर जा रहा था। कुछ दूर चलने के बाद अचानक उसकी बाइक भारी हो गई। ऐसा लगा जैसे कोई उसके पीछे आकर अपने आप बैठ गया है, जिसका वज़न बहुत ही ज़्यादा था। फिर उसने सड़क पर अपनी परछाई देखी। परछाई देखते ही उसका पूरा शरीर पसीने में भीग गया। उसने देखा कि एक औरत उसके पीछे बैठी है, जिसके बाल हवा में लहरा रहे थे। ये देखकर वो आदमी इतना डर गया कि उसने बाइक से कंट्रोल अपना हटा लिया, जिसकी वजह से उसकी बाइक एक पेड़ से टकरा गई और वो नीचे गिर गया। गिरते ही वो बेहोश हो गया था। फिर वहीं पर रहने वाले लोगों ने उसे हॉस्पिटल पहुंचाया। अगली घटना मेरे एक दोस्त के साथ इसी कॉलोनी में घटी थी। ये घटना 2007 की है। मेरे दोस्त का घर मेरे घर के सामने वाले मकान के पड़ोस में ही है। उसका घर कॉर्नर पर है। उसका नाम मुकेश है। ये घटना मुकेश ने खुद ही मुझे बताई थी। उसने मुझे बताया कि उस साल मुकेश और उसके कुछ दोस्त जो मेरी ही कॉलोनी में रहते हैं, वो सब पैदल यात्रा पर रामदेवरा गए हुए थे। रामदेवरा जैसलमेर ज़िले में है। जब वे सब वहाँ से वापस आ रहे थे, तब मुकेश ने अपने घर पर फ़ोन करके कहा था कि खाना और बिस्तर दुकान के अंदर रख देना, क्योंकि मुझे घर पहुँचने में रात हो जाएगी। और हुआ भी कुछ वैसा ही। मुकेश जब घर पहुँचा तब आधी रात हो चुकी थी। उसके घर के बाहर जो दुकान बनी हुई है, उस समय वो खाली थी। यानी कि वो दुकान कोई भी नहीं चलाता था और ना ही तो उन लोगों ने किसी को भी किराए पर दी हुई थी। उसके अलावा दुकान का शटर भी अनलॉक ही था। इस वजह से जब मुकेश घर पहुँचा, तब कुछ देर उसके दोस्त उसके पास खड़े रहे। उन्होंने सड़क पर ही सिगरेट जलाना शुरू की और सिगरेट पीने लगे।
उसके बाद तीनों दोस्त अपने अपने घर चले गए। फिर मुकेश ने शटर ऊपर किया और सीधा अंदर चला गया। मुकेश ने बताया कि खाना खाते ही उसे नींद आने लगी। इस वजह से वो बिस्तर लगाकर सो गया। मुकेश उस दुकान में ही सोता था और गर्मी होने की वजह से उसने उस रात अपनी दुकान का शटर खुला ही रखा था। फिर मुकेश ने बताया कि कुछ समय के बाद में उसकी नींद खुल गई। उसने घुंघरुओं की आवाज़ बाहर सड़क की ओर से सुनी। उस समय हल्की फुल्की बारिश भी शुरू हो गई थी। उसने सुना कि कोई महिला है जिसके पैरों में बहुत बड़े बड़े घुंघरू पहने हुए हैं, क्योंकि वो घुंघरू की आवाज़ ही इतनी ज़ोरदार थी जो कि छोटी पायलों में नहीं आती है, और वो महिला सड़क पर ही टहल रही थी। उसने ध्यान नहीं दिया और वहाँ से बाहर निकला, टॉयलेट की, फिर पानी पिया और सो गया। मुकेश ने बताया कि जब वो टॉयलेट में गया था तब वो औरत दूसरी गली में गई हुई थी। फिर इसके बाद उसने बताया कि जब वो वापस आकर सो गया था, उसके कुछ ही देर बाद में वो औरत वापस आई और आगे बढ़ गई। उस समय तक मुकेश ने उस औरत को देखा नहीं था, सिर्फ घुंघरुओं की आवाज़ ही सुनी थी। उसके कुछ देर बाद में वो औरत दोबारा वापस आई और सड़क पर घूमने लगी। कुल मिलाकर उस औरत ने गली के दस या बारह चक्कर लगा दिए होंगे। फिर मुकेश ने सोचा कि ये औरत कौन है जो आधी रात को सड़क पर घूम रही है। उसकी दुकान में दो शटर है, पहले सड़क पर और दूसरा गली की तरफ खुलता है। उस समय जो शटर गली के अंदर की तरफ था वही खुला था, सड़क के सामने वाला शटर बंद था। उसको अब थोड़ा बहुत डर भी लगने लगा था, क्योंकि उसे भी पता था हमारे मोहल्ले में रोज़ रात को एक चुड़ैल घूमती है। इस वजह से उसने सीधा उठकर बाहर आना सही नहीं समझा। मुकेश ने बताया कि ये तो अच्छा हुआ कि उस समय दुकान की लाइट बंद थी, जिस वजह से बाहर से दुकान में देखने पर कोई भी अंदाज़ा नहीं लगा सकता था कि अंदर कितने लोग हैं या अंदर कोई है भी या नहीं, और वो क्या कर रहे हैं। डर लगने की वजह से मुकेश ने पहले दो चादर ओढ़ ली। उसने बताया कि उस चुड़ैल को ये तो पता चल गया था कि दुकान में कोई सो रहा है, लेकिन उसकी नींद टूट चुकी है, ये उस चुड़ैल को नहीं पता चला। फिर लेटे लेटे ही मुकेश ने अपनी चादर का कुछ हिस्सा जो आंखों की तरफ था उसे ऊपर कर दिया और बाहर की तरफ देखने लगा। जैसे ही वो औरत फिर से दूसरी तरफ जाते हुए दिखाई दी, मुकेश ने सबसे पहले उसके पैरों पर नज़र डाली। उस औरत के पैर उल्टे थे। ये देखते ही मुकेश की सांस मानो हलक में ही अटक कर रह गई। वो वही चुड़ैल थी जिसके बारे में मुकेश ने सिर्फ सुना ही था।
उसे अपने सामने देखने का डर क्या होता है, ये उस समय मुकेश को पता चला। मुकेश बोलता है कि मेरे डर की कोई सीमा ही नहीं थी उस समय। उस चुड़ैल को अभी तक पता ही नहीं था कि मुकेश ने उसे देख लिया है, इसीलिए वो धीरे धीरे चलते हुए आगे बढ़ गई। अब मुकेश की हिम्मत ने भी जवाब दे दिया था। उसकी इतनी हिम्मत भी नहीं हुई कि वहाँ से उठकर अंदर चला जाए। कुछ देर बाद में वो चुड़ैल वापस हमारी गली में आई। इस बार मुकेश उसकी तरफ देखना भी उचित नहीं समझा, इसीलिए आंखें बंद करके सो गया। उसका पूरा शरीर पसीने में भीग चुका था। इस बार वो चुड़ैल वापस आई और दुकान के पास आकर खड़ी हो गई थी, जिसे देखकर अब मुकेश की हालत पतली हो गई थी। शायद उस चुड़ैल को शक हो गया था कि मुकेश जाग रहा है। लगभग दस मिनट तक खड़े रहने के बाद वो चुड़ैल आगे बढ़ गई। वो लेटा हुआ ही कांपने लगा था। फिर मुकेश के मन में ख्याल आया कि चुड़ैल को शायद पता चल गया है कि मैं जाग रहा हूँ। इस बार वो आती है तो शायद दुकान के अंदर भी आ जाएगी। अगर ज़िंदा रहना है तो घर के अंदर जाना ही ठीक रहेगा। और वो सोचने लगा कि अब उसके पास सिर्फ दो ही मिनट है, क्योंकि वो चुड़ैल दो ही मिनट में वापस आ जाएगी। उसने हिम्मत की और उठकर एक झटके में शटर को नीचे कर दिया और दुकान के अंदर एक दरवाज़ा है जो सीधा घर के अंदर ही खुलता था, उसी दरवाजे से होकर घर के अंदर चला गया। उसके घर में एक छोटा सा कमरा भी था जिसमें मंदिर बनी हुई थी। सीधा उसी मंदिर वाले कमरे में चला गया। मुकेश ने बताया कि जैसे ही वो मंदिर वाले कमरे में चला गया, उसी के पाँच या सात सेकंड के बाद उसने एक बाइक की आवाज़ सुनी थी। उसने सुना कि जो कोई भी बाइक लेकर जा रहा था, उसने अचानक ही बहुत तेज़ी से यू टर्न ले लिया और फुल स्पीड में वापस चला गया। शायद उस बाइक सवार ने उस चुड़ैल को देख लिया था। फिर मुकेश ने पूरी रात अपनी उसी मंदिर वाले कमरे में बिताई। अगले दिन उसे बुखार भी आ चुका था। मुकेश ने आगे बताया कि उस मनहूस रात के बाद उसने दुकान में सोना ही छोड़ दिया। इन घटनाओं के अलावा और भी बहुत सारी घटनाएं हैं जो कि मैं आपको कभी बाद में भेजूंगा। तो दोस्तों, ये थी सादिक भाई की कॉलोनी में घटी कई सारी छोटी घटनाएं। और दोस्तों, इसके पहले का जो आधा भाग है उसका लिंक मैं आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। चलिए बढ़ते हैं हमारी अगली कहानियों की ओर।
दोस्तों, हमारी अगली कहानी हमें नरेंद्र ने भेजा है। चलिए इनकी कहानी शुरू करते हैं। मेरा नाम नरेंद्र है। आज मेरी उम्र 25 साल की है। ये घटना आज से 10 साल पहले की है, जब मैं कुछ 15 साल का था। मैं अपने माता पिता के साथ रहा करता था और उस टाइम मैं पढ़ाई करने के लिए अपने गाँव से दूर किसी शहर में हुआ करता था। जब जब छुट्टियाँ पड़ती थी तो तब तब मैं अपने माता पिता से मिलने के लिए गाँव चला जाया करता था। लगभग छः महीना कुछ ऐसे ही बीता। उसके बाद जब मैं गाँव गया तो मुझे एक अजीब सी बात पता चली। गाँव में हर जगह बस एक ही बात के चर्चे चल रहे थे। वो ये थी कि हमारे गाँव में अब भूत प्रेत का वास है। हालाँकि मैं उस समय इन सब बातों पर इतना विश्वास नहीं करता था और कहीं हंसने भी लगा ये सोचकर कि गाँव वाले भी पता नहीं क्या क्या सोचते हैं। बचपन से लेकर अब तक मैं यहाँ पर ही पला बड़ा हूँ, लेकिन मैंने आज तक कभी ना कोई भूत देखा ना प्रेत देखा। लेकिन पता नहीं लोग ऐसी बातें क्यों कर रहे थे। मैंने उस समय इन सब बातों पर ध्यान नहीं दिया। लगभग तीन या चार दिन बीते थे तो मेरे एक दोस्त ने मुझसे कहा, नरेंद्र, तुझे पता है गाँव में भूत प्रेत जो लोग बोल रहे हैं, उसमें से कई सारे लोगों ने उस प्रेत आत्मा को देखा है, कई ने महसूस भी किया है। मैं उसे देखकर हंसने लगा और उससे कहने लगा, अरे ये सब बकवास बातें हैं, ऐसा कुछ नहीं होता। मैं उसे समझाने लगा। वो मुझसे कहने लगा, ठीक है, अगर ऐसी बात है तो एक रात तू गन्ने की खेत में सोकर दिखा। हम वैसे भी गाँव के माहौल में पले बड़े थे तो गन्ने की खेत में सोना मेरे लिए कोई बहुत बड़ी बात नहीं थी। वैसे भी हम लोग अक्सर ही गर्मियों के मौसम में खेत में ही जाकर सोते थे। मैंने कहा, चल ठीक है, कोई बात नहीं, मैं आज ही रात तुझे गन्ने की खेत में सोकर दिखाता हूँ। मैं जब खेत में सोने के लिए गया तब भी मैं बिल्कुल खुश था और अच्छा लग रहा था। लगभग मेरी आँख लगने के कुछ एक या दो घंटे के बाद मुझे ऐसा लगा कि किसी ने मेरी खटिया को ज़ोर से धक्का दिया, जिस वजह से मेरी आँख खुल गई। मैं उठकर अपने आसपास देखने लगा, लेकिन वहाँ पर मुझे कोई दिखाई नहीं दिया। उसके बाद मैं ये सोचने लगा कि जब मेरे आसपास कोई नहीं है तो मेरी खटिया को धक्का किसने दिया। यही सोच ही रहा था कि अचानक से मुझे गन्ने की खेत में गन्ने ज़ोर ज़ोर से हिलते हुए नज़र आए। ऐसा लग रहा था कि कोई वहाँ से भाग रहा था। मैं तुरंत अपनी खटिया से उठकर उसी ओर आगे भागने लगा और भागते भागते चिल्लाने लगा, कौन है वहाँ? कौन था? मेरे सामने आओ, अगर पकड़ लिया तो बहुत मारूँगा। मैं ये सब चिल्लाकर भाग ही रहा था उसके पीछे कि एकदम से वो जो गन्ने हिल रहे थे उनका हिलना बंद हो गया, जैसा मानो वो आदमी वहीं कहीं रुक गया हो। मैं धीरे धीरे अब आगे बढ़ने लगा, लेकिन वहाँ पर भी जाकर देखा तो वहाँ मेरे अलावा और कोई नहीं था।
अब मुझे तो ये बात नहीं समझ में आ रही थी कि जब कोई है ही नहीं तो ये सब कैसे हो रहा है। मैं अपने मन को हटाकर वहाँ से चुपचाप अपनी खाट पर आकर दोबारा लेट गया और लेटते ही साथ पंद्रह या बीस मिनट में दोबारा से मेरी नींद लग गई। फिर दोबारा मेरी नींद खुली कुछ एक घंटे के बाद, जब मैंने ये पाया कि किसी ने मेरी खाट को उल्टा कर दिया, जिस वजह से मैं नीचे खेत पर गिर गया और खाट मेरे ऊपर थी। इस बार मुझे बहुत गुस्सा आया। एक बार को लगा कि शायद ये मेरा दोस्त ही ये सब कर रहा है, क्योंकि उसे मुझे डराना था, इसीलिए वो मुझे डराने की कोशिश कर रहा है। मैं उठकर वहाँ पर चिल्लाने लगा, मुझे पता है ये तू ही कर रहा है, तू डराना चाहता है मुझे, ये सब मत कर वरना बहुत पछताएगा। मुझे इतना गुस्सा आ रहा था, ना जाने मैंने और क्या-क्या बड़बड़ा दिया। उसके बाद मेरी आवाज़ जैसे ही रुकी तब मानो माहौल एकदम शांत सा हो गया और कहीं ना कहीं अब मेरा मन मुझसे ये सब कह रहा था कि वहाँ मेरा दोस्त नहीं है और मैं जिसे दोस्त समझ रहा हूँ शायद वो सच में कोई भूत है। मैं तुरंत वहीं पर खाट छोड़कर भागते हुए अपने घर के पास आने लगा। जैसा जैसा मैं अपने घर की ओर भाग रहा था वैसा वैसा मुझे लगने लगा कि मेरे पीछे कोई भारी कदमों के साथ भागते हुए आ रहा है। और जब मैंने ये महसूस किया, मैंने अपने भागने की गति दो गुना ज़्यादा कर दी और तेज़ी से भागते हुए घर का दरवाज़ा खटखटाने लगा। मैं पीछे की ओर ही देख रहा था कि कोई तो आ रहा था, लेकिन मुझे पीछे तो कोई नहीं दिखा। हाँ, जो दूर खेत थी वहाँ पर मैंने अपनी आँखों से दो चमकती हुई आँखों को देखा और वो देखकर मैं इतना ज़्यादा डर गया कि जिसकी हद नहीं थी। मेरे पापा ने दरवाज़ा खोला। वो देखकर मुझे ये कहने लगे, क्या बात है, तू इतना घबराया हुआ है, क्या हुआ? मैंने उस समय उनसे कुछ नहीं कहा, बस घर के अंदर जाकर एक कोने में बैठ गया और सुबह होने तक बस मैं वैसे ही बैठा रहा। जब सुबह हुई तो मेरा दोस्त मेरे से मिलने आया। कहने लगा, क्या हुआ, गया था कि नहीं खेत में? मैंने उससे कहा कि मैं खेत में भी गया था और हाँ, एक बात ये भी है कि जो तूने मुझसे कहा था वो बिल्कुल सच है। फिर मैंने मेरे साथ घटी सारी घटनाएँ उसे बताई। वो मुझसे कहने लगा कि इसीलिए लोग अब रात में अकेले खेत में सोने के लिए डरते हैं। उस समय भी हमारे गांव में कुछ लोग ऐसे थे जो रात में खेत में जाकर सोते थे, लेकिन अकेला कोई नहीं जाकर सोता था, लोग डरने लगे थे। इसके बाद मेरे दोस्त ने मुझे एक और बात बताई। उसका कहना ये था कि वो जो आत्मा है वो पता नहीं किसी से अपना बदला लेने की तलाश में है, इसीलिए जो कोई भी उसे मिलता है या दिखता है तो वो उस पर हमला कर देती है। नतीजा ये होता है कि कोई ना कोई मारा जाता है या ज़ख्मी हो जाता है।
उसने मुझे ये भी बताया कि अब तक गाँव में दो मौतें ऐसी ही हो चुकी, लेकिन किसी ने भी वो आत्मा को किसी व्यक्ति को मारते हुए अब तक नहीं देखा। लोग एक बात जान चुके थे कि जब तक इस आत्मा से छुटकारा नहीं मिल जाता, तब तक ये गाँव में अब शांति नहीं आएगी। उसके बाद तो मैं अपने शहर लौट गया मेरी पढ़ाई के लिए, लेकिन जब मैं दोबारा छः महीने के बाद आया तो पता चला कि गाँव में अब कोई भी आत्मा नहीं है। मैंने मेरे उसी दोस्त से पूछा तो उसने बताया कि गाँव में पुजारी जी आए थे और एक नहीं बल्कि चार पाँच पुजारी जी थे। उन लोगों ने काफ़ी बड़ा हवन किया, जिसके बाद गाँव में अब शांति है और कोई भूत प्रेत का वास अब इस गाँव में नहीं है। तो दोस्तों, ये थी नरेंद्र की कहानी। बढ़ते हैं हमारी अगली कहानी की ओर। दोस्तों, हमारी अगली कहानी हमें अरबाज ने भेजी है। चलिए इनकी कहानी शुरू करते हैं। मेरा नाम अरबाज है और मैं मध्य प्रदेश जिला नरसिंहपुर से हूँ। और ये जो घटना मेरे साथ अभी घटी, ये भी कुछ दिन पहले की है। और मेरी ये कहानी शायद ज़्यादातर लोगों को डरावनी ना लगे, लेकिन जो था वो सच था। मैं आप लोगों को बता दूँ कि मैं स्टील रेलिंग का काम करता हूँ। तो मेरे पास एक ऑर्डर आया था, जो मेरे दुकान से लगभग 50 किलोमीटर दूर था। फिर जब मैं वहाँ पर गया तो मैंने जाकर देखा कि वहाँ पर और भी दूसरे काम चल रहे थे। जो मिस्त्री था, उसके साथ जो मज़दूर भी थे, शायद वो लोग काला जादू करते थे। हुआ यूँ कि जब मैं काम करने गया तो वहाँ पर जो मिस्त्री और उसके साथ मज़दूर थे, वो लोग मुझसे पूछने लगे कि आप क्या काम करते हो, कहाँ के रहने वाले हो, और मुझसे अजीब अजीब सवाल करने लगे। मुझे तब तक क्या पता था कि ये ऐसा भी करते होंगे। फिर ऐसी ही हमारी बात होते रही और दो दिन गुजर गए। फिर तीसरे दिन दोपहर में कुछ एक दो बजे के आसपास वो प्लेट लेके आए। उसमें लाल पानी था और एक हाथ में मरा हुआ कबूतर भी था और उनके पास काजल भी था। ये सब लेके मेरे सामने आ गए। मरा हुआ कबूतर देखकर तो मानो मुझे अजीब सी घबराहट होने लगी। मैं तभी ही उसे देखकर चिल्लाने लगा और मैं एकदम से पीछे हटकर उन पर ही चिल्लाया कि ये सब क्या कर रहे हो तुम लोग। तभी वो सभी लोग मुझे घूर के देखने लगे। वो सीढ़ियों पे बैठकर अपने पैरों पर वो लाल पानी लगाने लगे। मैं ये देखकर हैरान था कि वो लोग ये सब क्या कर रहे हैं। उसके बाद वो लोगों ने अपना चेहरा मेरी ही तरफ घुमाया और काफ़ी गुस्से में वो मुझे देख रहे थे। मैं ये देखकर इतना ज़्यादा डर गया कि जिसकी हद नहीं। मैं ऊपर वाले से दुआ करने लगा। फिर धीरे धीरे कुछ समय बीतता गया और जब रात हुई तो मुझे उधर से निकलने में थोड़ी देर हो गई थी क्योंकि मेरे पास काम ज़्यादा था। मैं वहाँ से करीब दस बजे के आसपास निकला।
रास्ते में हल्की हल्की बारिश भी हो रही थी, थोड़ा बहुत कुछ धुंधला सा दिख रहा था। मैं कंटिन्यूसली दुआ कर रहा था। फिर साढ़े ग्यारह बजे के आसपास मैं अपने घर पहुँचा। मैं खाना खाया और सो गया। करीब तीन बजे मेरी नींद खुली और जब मेरी नींद खुली तो मैं ये महसूस कर रहा था कि मेरा गला बहुत तेज़ दुख रहा है। ऐसा लग रहा था कि किसी ने मेरे गले को पकड़ कर रखा है। मैं सांस भी नहीं ले पा रहा था। मैंने दोबारा दुआ पढ़ना शुरू किया। फिर उसके बाद मेरी नींद लग गई थी और मुझे सुबह बुखार भी आ गया था। मेरी मम्मी ने फिर मेरे ऊपर कुछ पढ़कर फूका। उसके बाद मैं बिल्कुल से ठीक हो गया और मुझे एक तावीज़ भी पहनाई। कहने लगे कि अब इसके बाद ये तावीज़ कभी मत उतारना। इसके साथ साथ मेरी मम्मी ने ये भी कहा कि कभी भी किसी अनजान से ज़्यादा बात नहीं करना या उसको अपने बारे में ज़्यादा कुछ नहीं बताना। मैं जानता हूँ कि ये इतनी ज़्यादा डरावनी नहीं थी, लेकिन ये मेरे साथ एक आप बीती थी और इसके बाद मैं आज भी लोगों को अपने बारे में बताने के लिए डरता हूँ। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की सभी कहानियाँ। उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को पसंद आई होगी। दोस्तों, इनमें से जो भी कहानियाँ आप लोगों को अच्छी लगी हो उसके बारे में नीचे कमेंट सेक्शन में लिखना मत भूलना। चैनल पर नए हो तो बिना सब्सक्राइब किए मत जाना। मिलते हैं हमारी अगली वीडियो में।